Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे सीक्रेट्स की जो कि CBSE टॉपर्स आप सभी के साथ शेयर नहीं करते हैं। हाँ, जब वो टॉप कर लेते हैं उसके बाद तो डेफिनेटली शेयर कर लेते हैं, बट जब वो पढ़ रहे होते हैं तो वो ये सारी चीज़ें फॉलो कर रहे होते हैं, बट आपके साथ शेयर नहीं करते हैं। मैं भी जब अपने class 10th और क्लास ट्वेल्थ में थी ना, तो मैं बिल्कुल भी ये सारी चीज़ें शेयर करती ही नहीं थी अपने फ्रेंड्स के साथ, चुपचाप पढ़ती थी, ये सारी चीज़ें फॉलो करती थी एंड बताती किसी को भी नहीं थी। तो अब तो मैं तुम्हारी टीचर हूँ, तो इसीलिए ये सारी चीज़ें आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ, तो इनको अच्छे से नोट कर लेना। सबसे पहले जो CBSE टॉपर्स है ना, आपको पता है अच्छे से लेक्चर को स्टडी करते हैं, चाहे आप स्कूल से पढ़ रहे हो, चाहे आप ट्यूशन से पढ़ रहे हो, या फिर आप फ्री में यूट्यूब से पढ़ रहे हो, ठीक है। जो भी लेक्चर पढ़ाया जा रहा है उसको बहुत अच्छे से वो पढ़ते हैं। जैसे ही एक लेक्चर कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद एनसीईआरटी पे आ जाते हैं, एनसीईआरटी पे देखते हैं कि एग्जैक्टली ये चीज़ें मेंशन्ड हैं या नहीं है, एंड then उसके बाद नोट्स बनाते हैं। अब आप कहोगे कि नोट्स बनाना क्यों इंपॉर्टेंट है? नोट्स बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके पीछे रीज़न है कि लास्ट में जब एग्जाम के पहले हम रिवीजन कर रहे होते हैं तो हमारे पास रेफरेंस बुक भी होती है, एनसीईआरटी भी है, प्रीवियस ईयर्स है, सैम्पल पेपर्स है, इतनी सारी चीज़ें हैं। तो हम किस किस को रिवाइज करें? तो चैप्टर की समरी के लिए हम क्या करते हैं, नोट्स बनाए रखते हैं जिसमें हमने शॉर्ट में सारी चीज़ें नोट डाउन करी होती हैं, जितनी रिएक्शंस है सारी लिख दी। उसके अलावा जो डेफिनेशंस हैं, जो रीजन बेस्ड क्वेश्चंस हैं, उनके जो भी रीजंस होंगे वो हम शॉर्ट नोट्स में मेंशन कर देते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही जनरली आ जाते हैं रिपीट होके। अब हमें कहाँ से पता चलेगा कि हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या-क्या हैं? तो प्रीवियस ईयर्स से। आप जैसे ही प्रीवियस ईयर्स देखोगे आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये वाला टॉपिक है रिडॉक्स रिएक्शन वाला, ये तो हर साल आया है, which means ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मुझे पता होना चाहिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। पीएच से रिलेटेड आप देखोगे बहुत सारे सवाल आए हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि ये इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं, इसका जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे वो सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं। और कहाँ से पता चलेंगे? तो प्रीवियस ईयर से पता चल जाएंगे। वैसे केमिस्ट्री के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है जहां पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कराए हैं, सारे प्रीवियस ईयर्स करा दिए हैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बता रखे हैं। ठीक हो गया। चलो इसके बाद रिविजन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। मान लो जो फर्स्ट चैप्टर था केमिस्ट्री का मैंने पढ़ा था सितंबर में, अब आ चुका है जनवरी, तो अगर इस बीच में मैंने उस चैप्टर को बिल्कुल भी रिवाइज नहीं करा, प्री बोर्ड्स में भी रिवाइज नहीं करा, तो ऑब्वियसली मैं बिल्कुल भूल जाऊंगी, है ना। तो बीच बीच में रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और टॉपर्स क्या करते हैं ना, बीच बीच में रिवाइज करते रहते हैं। लाइक मैं बताती हूँ, when I was in class twelfth तो हमारे पास ना फ्री पीरियड्स होते थे, जैसे टीचर्स नहीं आए तो आप सभी को पता है वो पीरियड हमारे पास फ्री हो गया, तो वो हमारे पास फ्री पीरियड है। तो मैं क्या करती थी, सब लोग गॉसिप कर रहे होते थे, मैं उसमें बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं रहती थी, एक कोने में चले जाती थी और उसके बाद मैथ्स के जो भी क्वेश्चंस थे उनको करने लग जाती थी रिवाइज, क्योंकि मैथ्स तो एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे प्रैक्टिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो मैं रिवाइज करना स्टार्ट कर देती थी। अगर मान लो मैंने नोट्स बना रखे हैं किसी चैप्टर के, वो मुझे डिफिकल्ट लगता है तो उसको सिंपली रिवाइज कर लेती थी, क्योंकि लिख तो मैंने वो चीज़ें ऑलरेडी रखी है ना, तो मुझे बाद में करना ही क्या है, बस सिंपली उसको रीड करना है एंड उसको रिकॉल करना है कि ये कॉन्सेप्ट था क्या। तो रिविजन बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल्सो आप वीकेंड्स का इस्तेमाल कर सकते हो रिवीजन के लिए। वैसे तो आजकल क्या ही वीकेंड, क्योंकि हर दिन ही आपके पास हॉलिडे है, हॉलिडेज आप सभी की पढ़ी गई होंगी, तो हर दिन आपके पास एक हॉलिडे ही है, है ना। तो आप रिवीजन कर सकते हो जब भी आपको लगता है कि यार अब मैं ना कोई नया टॉपिक नहीं पढ़ पा रही हूँ, नए क्वेश्चंस नहीं कर पा रही हूँ, उस केस में रिवाइज कर देना, ठीक है। उसके बाद शॉर्ट नोट्स डेफिनेटली बनाते हैं। एक तो ये वाले नोट्स हो गए, ठीक है, जहां पे आपने सारी चीजें मेंशन कर रखी हैं। एक शॉर्ट नोट्स है जहां पे जो भी छोटी छोटी चीजें हैं, जैसे कि हमारे पास जो फॉर्मूलाज हैं, चाहे फिजिक्स में हो, मैथ्स में हो, जो भी फॉर्मूलाज हैं उनको एक साइड पे आपने सारे नोट कर लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आप आए, केमिस्ट्री में जितनी रिएक्शंस हैं वो सारी आपने लिख ली। जो भी केमिकल नेम है कंपाउंड्स के, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड है तो ये कैल्शियम ऑक्साइड कहलाएगा, ठीक है। केमिकल नेम इसका ये होगा और इसको क्विक लाइम भी कहते हैं, तो ये इसका जनरल नेम हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी जनरल नेम है, केमिकल नेम्स है, वो आपने लिख लिए। जैसे हिस्ट्री की बात करें तो इंपॉर्टेंट डेट्स जो भी हैं, ज्योग्राफी की बात करें इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो भी हैं, तो ये चीज़ें आपने शॉर्ट में मार्क कर ली, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें होती है ना जो जनरली आ जाती हैं और अगर हमने इनको रिवाइज नहीं करा होता है तो हमारे दिमाग से निकल जाती है। कोई भी डेट है, मान लो 1966 थी, अब मेरे को ध्यान ही नहीं आ रहा है 66 थी या 56 थी, तो इसीलिए आपको क्या करना है, इंपॉर्टेंट डेट्स को भी नोट डाउन करना है हिस्ट्री में, प्लेसेस को भी, सो that quickly आप उनको रिवाइज करो और एग्जाम में अगर वो क्वेश्चन आ जाए तो आप ईजिली आंसर कर सको, ठीक है। चलो अब उसके बाद एक्टिविटीज। अब ये मैं क्यों बता रही हूँ कुछ ज़्यादा ही प्रिसाइज होके, क्योंकि जो टॉपर्स होते हैं ना वो कुछ भी नहीं छोड़ते हैं, ठीक है। अगर आपके पास एनसीईआरटी है तो उसमें जो मेंशन्ड चीज़ें हैं सिर्फ वही नहीं करनी है, जो अलग से डब्बे में बनी होती है ना, चाहे वो डू you know वाला सेशन हो जाए चाहे वो हमारे पास एक्टिविटीज़ वाला बॉक्स हो जाए, ये सारी चीज़ें टॉपर्स देखते हैं अच्छे से। एक्टिविटीज़ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं केमिस्ट्री में, इवन फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में थोड़े ज़्यादा आते हैं, आपको पता है। तो इन एक्टिविटीज़ को भी वो अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, जो भी उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं उनको भी देखते हैं। तो जो भी बीच में चीज़ें हैं ना, जैसे अगर मैं मैथ्स में बताऊँ तो हमारे पास एग्जाम्पल्स होते हैं, मिसलेनियस एक्सरसाइज होती है। तो बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि यार एग्जाम्पल्स तो छोड़ देते हैं, बस एक्सरसाइज तो कर ही लिए, मिसलेनियस बहुत ज़्यादा टफ हो गई उसको भी छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना होता है, ये सारी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, इसीलिए एग्जाम्पल्स भी करने हैं मैथ्स में, मिसलेनियस एक्सरसाइज भी करनी है, इसके अलावा एक्टिविटीज़ भी करनी है केमिस्ट्री या फिर फिजिक्स में। अब नेक्स्ट है हमारे पास प्रैक्टिस। प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। आपने सुना होगा practice makes a man perfect. Practice से आप उसी एक्शन को बार बार कर रहे हो। अगर मैं मैथ्स के क्वेश्चंस की बात करूं तो मैथ्स में सिर्फ एक टाइप का एक ही क्वेश्चन नहीं होता है, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर मुझे एक क्वेश्चन आ गया तो मैं सोचती हूँ कि यार चलो हो गया, उसके बाद दूसरा कोई क्वेश्चन प्रैक्टिस ही नहीं करा तो भूल जाएंगे उसको। तो इसीलिए उस टाइप के दो या तीन क्वेश्चन तो मिनिमम हमको करने ही चाहिए। This is the minimum, maximum तो यार कितने भी कर सकते हो। When I was in 10th ना, तो मैंने तो यार एनसीईआरटी कर रखी थी पूरी मैथ्स की, इसके अलावा एस चांद भी करी हुई थी, आर डी शर्मा भी पूरी करी हुई थी, हर एक क्वेश्चन मैंने करा हुआ था। आपको पता है आर डी इतनी ज़्यादा मोटी है, हर एक क्वेश्चन मैंने करा था। तो प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रैक्टिस तो तभी हो पाएगी जब आप अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझो और उसके बाद आपके पास टाइम भी होना चाहिए प्रैक्टिस के लिए, है ना। ये नहीं कि यार टाइम तो लिमिटेड है और सिर्फ मैथ्स में ही घुसे हैं, नहीं। अभी जो भी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने उतने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर रखी है तो उनको ऐसा नहीं करना है कि सौ क्वेश्चंस लगा दिए मैथ्स के एक ही कॉन्सेप्ट के, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि टाइम लिमिटेड है। उस टाइम के अकॉर्डिंग हमें स्मार्ट स्टडी करनी है, ठीक है। हार्ड वर्क तो करना ही है, बट स्मार्ट वर्क भी करना है, स्मार्टली करना है हार्ड वर्क, ठीक है। तो जैसे अभी लिमिटेड टाइम है तो आपने मैथ्स का कॉन्सेप्ट समझ लिया तो उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के दो तीन क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए, उसके अलावा फिर आप नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में मूव ऑन कर जाओ क्योंकि टाइम अभी कम है, ठीक है। चलो उसके बाद एनसीईआरटी सॉल्यूशंस सब होने चाहिए। एनसीईआरटी का हर एक क्वेश्चन आपको आना चाहिए, चाहे वो इन टेक्स्ट वाला हो, चाहे वो बैक एक्सरसाइज का हो, चाहे मैथ्स में वो एक्सरसाइज का हो, एग्जाम्पल का हो, मिसलेनियस का हो, हर एक क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से आना चाहिए एनसीईआरटी का। इसके अलावा क्वेश्चन मार्क कर लो, जैसे मैथ्स में है तो हर एक क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं ना एग्जाम के पहले, तो जब भी आप पहली बार या दूसरी बार बुक को प्रैक्टिस कर रहे हो, जो भी क्वेश्चंस आपको डिफिकल्ट लग रहे हैं उनको मार्क कर लो, सो that last में आप उन्हीं को प्रैक्टिस करो। जो भी आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं कि ये तो प्रीवियस ईयर्स में बहुत ज़्यादा बार आए हैं, चाहे वो क्वेश्चन बैंक की बात हो, चाहे पीवाईक्यूज की बात हो, जो ईजी लग रहे हैं उनको मार्क मत करो, जो डिफिकल्ट लग रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, सिर्फ उनको मार्क करो और लास्ट में सिर्फ और सिर्फ उन्हीं को आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अगर आप ये सारी ही चीज़ें अच्छे से फॉलो करोगे तो आप ही अगले CBSE topper होगे। और ये चीज़ें फॉलो करना उतना डिफिकल्ट होता ही नहीं है।
रिवाइज करना है, रिविजन आपका चारों ही चैप्टर्स का ना इजीली दो घंटों में हो सकता है केमिस्ट्री का, अगर आपने वो कॉन्सेप्ट पहली बारी में अच्छे से पढ़ रखा है तो। तो रिविजन काफ़ी आसान है, नोट्स आप लोग बना सकते हो, नहीं बना सकते हो तो कोई बात नहीं, पीडीएफ मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखी है, SANKALP BHARAT Foundation पे चले जाना, आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। उसके बाद ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इसके भी मैंने सेशंस ले रखे हैं, इसकी भी आप लोग पीडीएफ देख लेना। इसके अलावा ये जो शॉर्ट नोट्स हैं ये भी हमने हमारे हैंड रिटन नोट्स में आप सभी को प्रोवाइड कर रखे हैं। तो हमारे बैचेस यहाँ पे चल रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले आप लोग संकल्प भारत का जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना। संकल्प भारत के ऐप में बहुत सारी फ्री चीज़ें हमने प्रोवाइड कर रखी हैं, उन फ्री चीज़ों का आप यूज़ कर सकते हो। तो ऐप आप जैसे ही डाउनलोड करोगे ना तो बहुत सारा फ्री मटेरियल आपको मिल जाएगा। इसके अलावा हमारी एग्जाम किट भी लॉन्च हो रखी है, तो आप लोग एग्जाम किट को भी परचेस कर सकते हो। तीन चीज़ें हमने आप सभी को प्रोवाइड करी हैं। एक तो क्रैश कोर्स है, सो जो भी बच्चे क्रैश कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं सो दैट जल्दी से सिलेबस कंप्लीट हो जाए, so nine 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 is the price, ठीक है। इसमें सारे सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा अगर आपको सिर्फ सैम्पल पेपर का बैच लेना है तो उसका प्राइस है फोर नाइन नाइन रुपीज़। इसमें भी आपको छः सैम्पल पेपर्स मिलेंगे पर सब्जेक्ट। साइंस के भी छः हैं, मैथ्स के भी छः हैं, इंग्लिश के भी छः हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सब के आपको मिलेंगे सिर्फ इस प्राइस में। और अगर आप ये वाला परचेस करोगे तो क्रैश कोर्स तो मिलेगा ही, यहाँ पे फुल सिलेबस रिविजन आपको मिल जाएगा। इसके अलावा क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग सेशंस भी आपको मिल जाएंगे, डाउट सॉल्विंग सेशंस भी यहीं पे हैं, प्लस यहाँ पे सैम्पल पेपर भी मिलेगा। तो आप पे डिपेंड करता है आप ये लेना चाहते हो या फिर ले, ये लेना चाहते हो। यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेगा, सैम्पल पेपर। यहाँ पे इसके अलावा और भी फीचर्स मिलेंगे। और थर्ड है हमारे पास हैंड रिटन नोट्स। यहाँ पे हमने आपको सब कुछ प्रोवाइड करा है हैंड रिटन नोट्स में, जो भी हाईली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं, वो सब आपको हैंड रिटन नोट्स में मिल जाएंगे। इसका प्राइस है वन नाइन नाइन रुपीज़। सो सारी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, डेफिनेटली आप लोग चेक कर लेना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Till then bye everyone, take care and all the very best.